नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। जैसा कि इस वीडियो में हम एक जन आ, हमारे सब्सक्राइबर हैं, वो बिहार के हैं। उन्होंने कहीं से बच्चा परचेज किया था तो हमें व्हाट्सएप के ज़रिए उन्होंने बताया है कि हमको क्या क्या प्रॉब्लम उसके साथ फेस की गई है। तो कई लोग जो होते हैं, जो बच्चा सेल आउट करते हैं, उनमें ये दिक्कत आती है कि वो पैसा ले लेते हैं और बच्चा भी नहीं देते हैं। एक तो ये कमी आती है। और इनका एक मैटर आया था कि मतलब बच्चा तो दे दिया, उन्होंने कोई बताया था कि चार महीने में ये लगभग 500 ग्राम तक की फिशेस हो जाएंगी, लेकिन उनका वो रिजल्ट नहीं आया है। क्या है कुछ इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। और आगे भी ऐसे कुछ भी रहेगा तो आप लोग भी हमें अपना प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं, जो कि मैं इसी चैनल पे सभी किसानों के साथ जो है शेयर कर सकता हूँ। देखिए, जब बच्चा आप लोग मंगाते हैं तो कई लोग जो है एडवांस पेमेंट कर देते हैं बिना जाने हुए कि आपका पेमेंट सिक्योर है कि नहीं है, क्या है, कैसे है। हम भी बच्चा सेल आउट करते हैं पूरे ऑल इंडिया ओवर में। कोई भी कह दे कि हमने बच्चा सेंड नहीं किया है, जबकि हम भी एडवांस पेमेंट ले करके ही बच्चा को भेजते हैं। जो भी आपका बड़ा वाला जंक्शन होता है, जैसे रेलवे स्टेशन में जंक्शन होते हैं जहाँ पे पाँच मिनट ट्रेनें खड़ी होती हैं, वहीं पे बच्चे हम लोग डिस्पैच कर पाते हैं। क्या होता है, भले ही बच्चा उस टाइम पे अगर दो इंची का बोले हैं, डेढ़ इंची में करके चला जाएगा, लेकिन जाएगा ज़रूर। ये नहीं कि आपका पेमेंट रिसीव करने के बाद जो है हम बच्चा सेंड आउट नहीं किए हुए हैं। इस टाइम पे बहुत धूप है, इसीलिए थोड़ा छोटा ही वीडियो बनाएंगे। तो प्लीज़ जो है ये वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, उन्हीं की ज़ुबान जो है सुनिएगा। और मैं तो सिर्फ आपको बताने के लिए ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, ताकि ताकि आप लोग भी जो है उस प्रॉब्लम से निजात पा सकें। और दोस्तों, हमारी वीडियोस कैसी लगती है प्लीज़ बताइएगा। बहुत मेहनत होती है वीडियोस बनाने में, धूप में भी खड़े होकर के बनाना पड़ता है। और सभी जो भी क्वेश्चन हो आपका machhli से रिलेटेड तो हमसे आप पूछ सकते हो बेझिझक। मैंने अपना फ़ोन नंबर भी दे रखा है और कई भाई लोग फ़ोन भी करते हैं बराबर हमें, और हम उनसे सबसे बात करते हैं। लेकिन एक एक भाई ऐसे हैं कि जो है डायरेक्टली ऐसे पूछ लेते हैं कि बताइए machhali palan कैसे किया जाए, तो पूरा इतिहास एक कॉल पे जो है हम नहीं बता पाएंगे। प्लीज़ जो है इसी चैनल के माध्यम से हमने ट्रेनिंग का वीडियो डाल रखा हुआ है, training number first, training number two, ऐसे करते हुए तेरह पार्ट में वो वीडियोस हैं जो इनिशियली स्टेज पे जब आप स्टार्ट करेंगे कि कैसे किया जाता है, तो उसी के बारे में ये वीडियोस पूरी है। तो प्लीज़ जो है जाके वो सीरीज़ पूरा इसी चैनल पे है, वो सब देखिए आप। और उसके बाद अगर उसमें कोई कन्फ्यूज़न है तब आप हमें कॉल कीजिए, ना कि जो है बिना कुछ जाने ही कि machhli का माँ भी नहीं पता है तभी हमको आप, आप फ़ोन कर देते हैं, तो ऐसा नहीं है भाई। आप एक बार थोड़ा सा स्टडी करिए, कुछ जानकारी लीजिए, तब उसके बाद जो ना समझ में आए तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं बेझिझक। मैं तो आपके साथ हूँ ही, हमेशा से हूँ। लगभग दो साल हो गया हमें यूट्यूब चैनल बनाए हुए, और जितने भाई लोग कनेक्ट हैं उनसे सबसे मैं बात भी करता रहता हूँ। जो भी प्रॉब्लम होती है वो भी हम फेस करते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के जो है अभी आपको ये इनका जो है वीडियो को इसी चैनल पे जो है क्लिप जारी करते हैं और जो भी भाई लोग नए आए हों प्लीज़ जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि मैं ऐसे ही वीडियो बना के आप सभी के सामने जो है दिखाता रहूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आप लोग देखिए।
मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि मैं बताना चाहता हूँ कि मेरे साथ क्या गलतियाँ हुआ है। मेरा फ़र्स्ट टाइम एक कल्चर है जिसमें मैं फंगास पैंतीस सौ डाला हूँ छः कट्ठे का मेरा तालाब है, आप देख सकते हैं। मैंने इस पाँच जून को इसमें इसमें मछली स्टॉक किया था पाँच सौ लाइन का, जिसमें मछली को तो मैं आओ मेरा दो हज़ार आईएमसी फंगास के साथ डला गया और इसमें पाँच सौ मिक्स होकर कम से कम रूपचंद भी आ गया था। तो मैं इसे बताना चाहता हूँ कि मेरे साथ क्या गलतियाँ हुआ है, बच्चा देने वाले क्या गलती करते हैं। जैसे मैं बिहार का जहानाबाद ज़िले का हूँ, मुझे मुझे बच्चा सही समय से, मेरा फ़र्स्ट टाइम ये कल्चर है तो बच्चा उतना नॉलेज नहीं था कि बच्चा कहाँ कहाँ मिलता है, जहाँ भी मिलता है उस समय मुझे नहीं मिला। और मैं मार्च का ही तालाब खतवाया था जेसीबी से, आप देख सकते हैं। जेसीबी से तालाब खताने के बाद मुझे इसमें बच्चा नहीं मिलने के कारण एक महीना तक पानी मेरा, पानी भर के ऐसे तालाब मेरा रहा, उसमें कीड़ा उड़ा भी होगा। उसके बाद बहुत करला पे मुझे बच्चा मिला। बिहार में ही मैंने अपने लोकल एरिया से बच्चा लिया था, जो बंगाली आकर बिहार में बसे हुए हैं वो मछली बच्चा सीड प्रोवाइड करते हैं, देख सकते हैं। जिससे मैं बच्चा लिया उससे पूछ पूछ के बच्चा डाला, मैंने पूछा तो उसने बेचने के चक्कर में मेरे को पाँच छः कट्ठे के तालाब में दो हज़ार रेहू कतला मतलब आईएमसी डलवा दिया और चार पैंतीस सौ फंगास दे दिया कि डालिए कोई दिक्कत नहीं है, आपका चार महीने में फंगास निकल जाएगा और दो हज़ार कम से कम रेहू कतला ही न बचेगा। तो मैंने झांसे में आके मुझे समझ में नहीं आया, मेरा फर्स्ट टाइम था। मैंने सोचा कि अगर अच्छा रहे तो एक आध बीघे में और कराया जाए और मैं इसे नर्सरी बना देता। तो मेरा फर्स्ट टाइम ही ख़राब हो गया तो मैं काफ़ी अफसोस के बात है। फिर मैंने बात किया, मनोज सर यूपी के हैं, उनका खुद का यूट्यूब चैनल है Village area. मैं उनसे बात किया कि आपके साथ अच्छी हुआ है। बच्चा देने वाला तो बोला कि आपका कम से कम चार महीने में आपका पाँच सौ लाइन का बच्चा है तो चार महीने में कम से कम आपका चार सौ पाँच सौ ग्राम बॉडी वेट आ जाएगा। मेरा आप बच्चा देख सकते हैं, ये ये है दो सौ अढ़ाई सौ ग्राम, कोई एक सौ अस्सी ग्राम, कोई अस्सी ग्राम, कोई दो सौ सत्तर ग्राम, ऐसा मेरा है। इसमें बारह सौ पचास के जी एविस का एक्वा स्टार फ़ीड खिला दिए हैं। फ़ीड तो पूरा खा रही है पर ग्रोथ मेरा नहीं हो रहा है, अब उस उतना मालूम नहीं है। और मैं उसके झांसे में आकर मैं ये गलती कर दिया हूँ। तो इस मेरा वीडियो बनाने का पर्पस है कि आप ये गलती मत करें, क्योंकि मैं मेरा न, नया नया आप रहिएगा तो आपको सभी जगह लूटा जाएगा।
तो मैंने मनोज सर से बात किया, कहा कि उसको बोलिए जाके आपको गलत अथी कर दिया है जी, आप छः कट्ठा के तालाब में दो हज़ार I M C डाल दिए हैं तो क्या ग्रोथ होगा पता नहीं मेरे को। दाना भी पूरा खा रही, आप लोग देख सकते हैं। ये मेरा तीन महीना इक्कीस दिन का बच्चा है, आज छब्बीस तारीख है। देख सकते हैं टू एम एम का फीड खिला रहे टू एम एम कि प्रोटीन ज़्यादा है, जल्दी से विकास हो, मुझे बहुत महंगा पड़ रहा है। दाना भी पूरा खिला रहे हैं, दाना के साथ एग्रीमिन फोर्ट भी दे रहे हैं शाम के शाम, फिर भी मेरा ग्रोथ नहीं है। समय समय पे पानी भी बदल देख सक, देखिए पानी बदला हुआ है, इनलेट आउटलेट दोनों लगाया हुआ है, कोई भी कसर नहीं छोड़े, फिर भी मेरा ग्रोथ नहीं है। मेरा बच्चा इतना ज़्यादा डला गया है ना कि मैं क्या कहूँ जी। बेचने वालों बच्चा जो देते हैं वो बच्चा बेचने के लिए वो आपको बहुत गलत राय देते हैं कि आप इतना डालिए आपको हो जाएगा, इतना महीना में इतना हो जाएगा। इसलिए झांसे में ना आए, आप खुद अपना नॉलेज रख के चलिए, हमारे तरह गलती मत कीजिए। मैं जितना इसमें पूंजी लगाया हूँ मेरा उतना का भी मछली भी नहीं है। आप देख सकते हैं मछली का ग्रोथ क्या है, मोबाइल में तो बड़ा बड़ा रख रहा, लेकिन इस मछली का ग्रोथ सर बोले कि कुछ भी नहीं है, बहुत कम है। जिसमें जिसमें इसमें नया तालाब, इसमें तो और ग्रोथ मेरा होना चाहिए था। 500 लाइन का सीड डाले थे, तीन महीना बीस दिन, और तो मेरा ठंड भी आने वाला है, तो मैं क्या करूं, मैं बुरी तरह फंस गया मेरे दोस्त। मैं अब ठंडा में मैं अपना रखूँगा ये तुम हमसे नहीं संभाल होगा, नया नया फार्मर है, ठंडा में जासन मरने लगती है। देख सकते हैं दो एम एम का खिला रहे हैं कि ये जल्दी जल्दी हो। दाना भी अभी इस समय पूरा दे रहे हैं, पूरा दे रहे हैं दाना। दाना भी मुझे बहुत महंगा पड़ा है, फिर भी मैं अब डाल को जो फेरा में पड़ा हूँ। नए नए किसान इस चक्कर में ना आए, सोच समझ के बच्चा ले। बच्चा जितना डालाए आपके एक तालाब के कैपेसिटी है उतना ही डाले। मेरे तरह 2000 आईएमसी और पैंतीस सौ फंगास मत डालिएगा, नहीं तो ग्रोथ आपका बिल्कुल नहीं होगा। देख सकते हैं इसमें रूपचंदा भी दे दिया था, इतना सारा मछली मिला के दिया, उसको छाटा हुआ एकदम पीस दिया था, और मेरा ग्रोथ भी नहीं हो रहा है। मैं दो एम एम का फीड खिला रहा हूँ, दो एम एम का ग्रोथ जल्दी आए मुझे। जितना बढ़ना है इधर दस दिन पंद्रह दिन मेरा सर बोले कि और।
दोस्तों आप लोगों ने देखा जैसे कि इनका क्या गलती हुआ है। इन्होंने पहले बताया कि जो है हमारा छः कट्ठे में तालाब है, छः कट्ठे बराबर एक कट्ठे में इनके यहाँ लगभग 1500 से 1600 स्क्वायर फीट होता है। तो उस हिसाब से इनका जो है नौ हज़ार स्क्वायर फीट का तालाब आ रहा है। जबकि आईएमसी मछली जो रोहू कतला नैन ग्रास कार्प होती है वो आठ स्क्वायर फीट बराबर एक मछली के लिए जगह सफिशियंट होता है, अच्छा रहता है। तो आप मानिए इनका 2000 आईएमसी इन्होंने डाला और साढ़े तीन हज़ार इसी में पंगासियस भी डाल डाल दिया इन्होंने इतने छोटे तालाब में। ये दो गलतियाँ उनके कहने पे किया है, जिसको अभी ये वीडियो में बता रहे हैं। तो प्लीज़ जो है अपने मन मुताबिक आप किसी से एक्सपर्ट से पूछ लीजिए कि इतना भाई इतना मेरा तालाब है और इस, इसमें जो है हम कितना बच्चा डालेंगे। तो दोस्तों एक तो ये हो गया और इसके बाद अगर आपका ग्रोथ नहीं होता, अगर ज़्यादा हाई डेंसिटी में आप machhli रख दिए तो वो machhli जो है ना वो फीडिंग ज़्यादा उठाएगी, तो आप प्रॉफिट की जगह जो है लॉस में जाएँगे। आप भी जानते हैं अगर कम जगह रहेगी तो वो फीडिंग भी ज़्यादा उठाएगी। तो किसी के कहने में और बहकावे में मत आइए, जितना आपका तालाब है उसी अकॉर्डिंग जो है आप चलिए। और इनका क्योंकि जब बच्चा ग्रोथ नहीं करेगा तो छोटा एम एम का दाना इनको देना पड़ेगा, जो कि काफ़ी कॉस्टली आता है। जब अगर ये चार एम एम पे जाते तो इनको काफ़ी मतलब दाना जो है सस्ता मिलता है। लेकिन ये सब कमी है कि आपका जब नींव ही ख़राब हो जाता है तो वहाँ से लेके ऊपर तक जाने में आपको बहुत प्रॉब्लम होने वाली है। तो दोस्तों यही था वीडियो। तो हम तो सजेस्ट करते रहते हैं कि आप जेन्युइन आदमी से सीड लीजिए। अगर किसी धोखेबाज के चक्कर में जो है आप पड़ जाते हो, जो भी सेल्समैन है आपका, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, तो कई बार जो है हमें फ़ोन आया है कि सर पैसा भी भेज दिए हैं और हमें बच्चा भी नहीं मिला है। तो आप किसी के कनेक्टिविटी में हो करके आप काम करिए ताकि आपका बच्चा आप तक पहुँचे। बच्चा पहुँचे ज़रूर फर्स्ट क्लास, क्योंकि आपने उनको पेमेंट किया है। और फ़िलहाल आप लोगों को कोई और इंक्वायरी हो तो आप हमें बताइएगा। और बाकी बच्चा उच्चा चाहिए तो हम भी जो है आप तक पहुंचा सकते हैं बाई ट्रेन बाई एयर। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि हम जो एडवांस लेते हैं आप तक बच्चा नहीं पहुंचाते हैं। हमने भी पूरे ऑल इंडिया ओवर में राजस्थान, मध्य प्रदेश, क्या क्या बताएँ, सभी जगह बच्चा भेजा हुआ है। उसकी हमारे पास रसीदें भी हैं, चाहे कहेंगे उसका हम स्क्रीनशॉट बना के आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखा भी देंगे। उन्होंने हमको एक एक लाख, दो दो लाख रुपए एडवांस करके भेजा है, तब हमने उनको बच्चा प्रोवाइड किया है। एक चीज़ होता है और एक तो होता है विश्वास, क्योंकि आप हमसे अगर दो साल से हमें जानते हैं, हमारा यूट्यूब चैनल है, तो आपको हमने जितनी भी वीडियोज़ है हमारे पीछे आप जाके देख सकते हैं, पूरा जेन्युइन हमने बताया हुआ है। और आगे भी ऐसे करते रहेंगे और आप लोग को साथ में लेके पूरा Fish farming करते रहेंगे। तो इसी के साथ जो है मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।